Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ Jashan की वीडियो शेयर कर रही हूँ। हमने करवाया Jashan को हेयर वॉश, और हेयर वॉश करवाने के बाद मैं उसके बालों पर Oiling कर रही हूँ। उसके बाल अच्छी तरह से सूख चुके हैं, बिल्कुल उसके बाल अच्छी तरह से सूख गए हैं। चार से पाँच घंटे तो आराम से उसके बालों को सूखने में लग ही जाते हैं। तो उसके बाद अब मुझे उसके बालों पर Oiling करनी है। Mustard oil से मैं उसके बालों पर Oiling कर रही हूँ। आप उसके बालों की लेंथ देखिए, बिल्कुल फ्लोर पे टच हो रहे हैं उसके बाल। इतने ज़्यादा लंबे, इतने हैवी बाल है ना कि मैंने इतना ज़्यादा उसके बालों पर ऑयल लगाया, बट ऐसा फील हो रहा था कि उसके बालों में ऑयल लगा ही नहीं है, उसके बाल बिल्कुल ड्राई हैं। काफ़ी ज़्यादा heavy hair oiling मुझे उसके बालों पर करनी पड़ती है। Mustard oil मैं उसके बालों पर ज़्यादा यूज़ करती हूँ क्योंकि उसके बालों पर ना ऑयल बहुत ज़्यादा लगता है। तो जो और कोई मैं ऑयल लगाती हूँ वो मुझे इतने ज़्यादा मतलब ऐसे लगता है कि मैंने कुछ लगाया ही नहीं है, नॉन स्टिकी से लगते हैं। इसीलिए मैं Mustard oil उसके बालों पर ज़्यादा यूज़ करती हूँ। सबसे पहले ना मैं स्कैल्प पर अच्छी तरह से Oiling कर रही हूँ, क्योंकि ना स्कैल्प पर Oiling करने से फिर ऑयल बालों पर जो लेंथ पर है वो अपने आप आता रहता है। इसके बाद मुझे लेंथ पर ऑयल लगाना है, साथ साथ में मसाज भी करनी है। Jashan को हेयर फॉल की प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं है। हेयर वॉश करवाने से पहले मैंने उसके बालों पर दही लगाया अच्छी तरह से, क्योंकि विंटर में ना डैंड्रफ की थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो जाती है, क्योंकि गर्म पानी से मैं Jashan को हेयर वॉश करवाती हूँ और गर्म पानी से हेयर वॉश करने से डैंड्रफ हो जाता है थोड़ा बहुत। इसीलिए मैंने सबसे पहले Jashan के बालों पर दही लगाया, उसके बाद मैंने उसे हेयर वॉश करवाया। दही लगाने से ना दही एज अ कंडीशनर भी वर्क करती है और उससे डैंड्रफ भी ख़त्म होता है, बाल बिल्कुल स्मूथ सिल्की हो जाती हैं। कंडीशनर लगाने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर आपने दही लगाया है। विंटर एंड समर दोनों में आप दही का यूज़ कर सकते हैं। विंटर में जो दही आप यूज़ करेंगे वो बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं होना चाहिए। तो देखिए इस तरह से सबसे पहले मैंने स्कैल्प पर ऑयल लगाया है, इसके बाद मुझे लेंथ पर ऑयल लगाना है। Jashan के बालों की लेंथ इतनी ज़्यादा अब लंबी हो गई है ना, बाल तो लंबे हुए हैं, साथ में बाल उसके हैवी बहुत हो गए हैं। हाथों में उसके बाल बिल्कुल भी नहीं आते हैं। एक तो उसके बाल हैवी हैं, दूसरा उसके बाल करली हैं, तो वो और भी ज़्यादा ना हैवी हैवी से लगते हैं। जब तक मैं Oiling ना कर लूँ, अच्छी तरह से कॉम्बिंग ना करूँ, तब तक उसके बाल बिल्कुल भी प्लेन नहीं होते हैं। बहुत ही ज़्यादा उसके बाल हैवी लगते हैं। तो देखिए लेंथ पर भी मैं साथ साथ में Oiling कर रही हूँ। Oiling करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप अपने बालों को लॉन्ग, स्ट्रॉन्ग एंड हेल्दी बनाना चाहते हैं तो अपने बालों पर Oiling ज़रूर करें। Oiling को कभी भी स्किप मत कीजिए। जो ऑयल आप यूज़ करना चाहते हैं वही ऑयल यूज़ कीजिए, जो ऑयल आपको अच्छा लगता है। ऑयल में आप विटामिन ई का कैप्सूल ऐड कर सकते हैं। अपने बालों को बिल्कुल नीट एंड क्लीन रखें, Oiling ज़रूर करें तो आपको हेयर फॉल की प्रॉब्लम भी नहीं होगी। आपके बाल काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग, स्ट्रॉन्ग एंड हेल्दी रहेंगे।
तो आप देखिए Jashan के बाल कितने ज़्यादा लंबे हैं। Jashan को आप काफ़ी टाइम से देख रहे हैं, तकरीबन दो साल से भी ज़्यादा हो गया है कि आप Jashan की वीडियोस देख रहे हैं। तो आप सबको पता है कि Jashan के बाल पहले इतने लंबे नहीं थे, बट अब उसके बालों की लेंथ बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हुई है। इसका कारण यही है कि हम उसके बालों की बहुत ज़्यादा अच्छी केयर करते हैं, ब्रेड बनाकर रखते हैं, हेयर वॉश टाइम पर करवाते हैं, इसके अलावा Oiling अच्छी तरह से करते हैं। अगर हम अपने बालों को कवर करके रखेंगे ना तो हमारे बाल बहुत तेज़ी से लंबे होंगे। आपके बालों की अगर लेंथ रुक गई है, बाल लंबे नहीं हो रहे हैं, तो Oiling करने के बाद ब्रेड बनाइए, ब्रेड को कवर करके रखिए। परांदी या रिबन का आप यूज़ कर सकते हैं, उससे बालों को फोल्ड करके रखेंगे तो बाल बहुत जल्दी लंबे होते हैं। अच्छी तरह से सारे टेंगल्स को रिमूव करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर बालों में टेंगल्स रहेंगे ना तो फिर बाल बहुत ज़्यादा टूटते हैं, इसीलिए अच्छी तरह से Oiling करने के बाद टेंगल्स को रिमूव करके ही ब्रेड बनाएं और ब्रेड को रोज़ ओपन कीजिए और रोज़ बनाइए। ये नहीं कि एक दिन ब्रेड बनाइए तो उसे दो तीन दिन ऐसे ही रहने दें। रोज़ उसको ओपन करें और रोज़ ब्रेड बनाएं, फोल्ड करके रखें बाल, तो आपके बाल बहुत जल्दी लंबे होंगे। Jashan के बालों में तो ऑयल मुझे बहुत ज़्यादा लगाना पड़ता है क्योंकि कम Oiling में तो उसके बाल बिल्कुल सूखे सूखे ही रह जाते हैं, इसीलिए थोड़ा थोड़ा ऑयल लेकर फिर मैं Oiling कर रही हूँ। तो अब मैंने मोटी वाली कॉम्ब ली है, इससे मुझे टेंगल्स को रिमूव करना है। Jashan को हेयर फॉल की प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं है, बट उसके बालों में इतने ज़्यादा टेंगल्स होते हैं, इतने ज़्यादा टेंगल्स होते हैं ना कि रिमूव करने में कम से कम आधा घंटा लग जाता है। मोटी वाली कॉम्ब का मैं यूज़ कर रही हूँ। इतने हैवी, इतने करली बाल हैं उसके कि टेंगल्स बहुत आराम से बालों को फोल्ड कर कर के मैं टेंगल्स को रिमूव करती हूँ, क्योंकि वो अभी छोटा है तो उसे बहुत ज़्यादा ये पेनफुल लगता है टेंगल्स को रिमूव करना। सबसे मुश्किल जो है वो यही है कि जो टेंगल्स रिमूव करने पड़ते हैं हेयर वॉश के बाद। जब मैं टेंगल्स रिमूव करती हूँ तभी ज़्यादा मुश्किल होती है, इसके बाद तो उसके बाल काफ़ी ज़्यादा स्मूथ सिल्की हो जाते हैं। बड़े आराम से धीरे धीरे मैंने उसके बालों में से टेंगल्स को निकाला है। हेयर फॉल उसे बिल्कुल भी नहीं है, डैंड्रफ की थोड़ी सी उसे प्रॉब्लम हो रही है विंटर की वजह से, तो वो मैं दही लगाती हूँ उसके बालों में। आपको जो ऑयल अच्छा लगता है आप वही ऑयल लगाइए। मुझे mustard oil बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। देखिए ऐसा लग रहा है कि Jashan के बालों पर Oiling की ही नहीं है, बट मैंने Jashan के बालों में बहुत ज़्यादा ऑयल लगाया है। जब मैं उसके ब्रेड बनाऊंगी ना तब ऑयल सारा उसके बालों में उसकी लेंथ पर आ जाएगा। ज़्यादा ऑयल लगा दूँ तो बहुत ज़्यादा Oiling लगा करूँ तो फिर पिल्लो पे ऑयल लगता है, जो मैं उसे पटका वेयर करती हूँ वो पूरा ऑयली हो जाता है। तो इसीलिए मैंने बहुत ज़्यादा भी Oiling नहीं किया, जितनी मुझे नीड है कि उसके सारे बालों पर अच्छी तरह से ऑयल लग जाए उतना ऑयल मैंने उसके बालों पर लगाया है। तो आप देख सकते हैं इस तरह से बालों को फोल्ड कर कर के मैंने बड़े आराम से टेंगल्स निकाले हैं ताकि उसे भी बिल्कुल पेन ना हो और सारे टेंगल्स ईज़िली निकल जाएं।
बालों को लॉन्ग, स्ट्रॉन्ग एंड हेल्दी बनाने का तरीका यही है कि अपने बालों की केयर कीजिए। जैसे कि हम अपनी स्किन की केयर करते हैं, वैसे ही आप अपनी हेयर की केयर कीजिए, क्योंकि ये बहुत ही ज़रूरी है। बालों से इंसान की इंसान की पर्सनैलिटी का पता लगता है, उसकी ब्यूटी जो है वो बालों से ही है, मेरी ऐसी सोच है। तो आप बालों का बहुत ज़्यादा ध्यान रखिए, अपने बालों का, अपने बच्चों के बालों का बहुत ज़्यादा ध्यान रखिए। तो देखिए कितने आराम से मैंने Jashan के बालों में से सारे टैंगल्स को निकाल दिया। मैंने दूसरी कॉम ले लिया, अब मुझे उसके जूड़ा करना है। Jashan रूटीन में जूड़ा करके ही रखता है। कभी भी घर पर हमने उसके हेयर स्टाइल नहीं किया है। जो भी मैं वीडियो अपलोड करती हूँ वो आपकी रिक्वेस्ट पर ही करती हूँ। Jashan एक Sikh boy है और हमेशा जूड़ा करके रखता है, बालों को कवर करके रखता है। इसके बाद मुझे ब्रेड बनाने, जूड़ा करने के बाद मुझे उसके पटका वेयर करना है। हमेशा रूटीन में वो पटका वेयर करके ही रखता है। तो देखिए अब उसके बाल कितने ज़्यादा शाइनी लग रहे हैं कि ऑयल जो है वो अच्छी तरह से बालों पर ऑब्जर्व हो चुका है। कॉम्बिंग करने के बाद बाल काफ़ी ज़्यादा थोड़े टिक जाते हैं, थोड़े स्मूथ हो जाते हैं। ड्राई बाल तो उसके बिल्कुल भी हाथों में नहीं आते हैं। इसके बाद दो से तीन दिन बाद मैं फिर से उसके बालों पर थोड़ी Oiling करूँगी, क्योंकि पटका वेयर करता है ना तो काफ़ी ऑयल पटके पर लग जाता है, जिसके बाद, जिसके कारण मुझे दो तीन दिन बाद फिर थोड़ा सा ऑयल उसके बालों पर लगाना पड़ता है। तो आप उसकी ब्रेड देख सकते हैं कि कितनी मोटी उसकी ब्रेड है। Jashan को मैं परांदी वेयर नहीं करती हूँ, ना ही रिबन वेयर करती हूँ, क्योंकि Jashan के बाल ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा लंबे हैं। अगर आप, आपका बेटा एक Sikh boy है तो आप अगर उसके बाल छोटे हैं तो उसे परांदा वेयर कर सकते हैं। परांदा वेयर करने से भी जो जूड़ा है ना वो काफ़ी ज़्यादा हैवी लगता है और बाल भी बड़ी जल्दी लंबे होते हैं। तो देखिए Jashan के इस तरह से सारे टैंगल्स को रिमूव करने के बाद मैंने ब्रेड बनाई है। Jashan की पूरी hair care routine मैंने आपके साथ शेयर की है, उसकी भी वीडियो मेरे चैनल पर अपलोड है, तो आप चाहे तो Jashan की सारी वीडियोस देख सकते हैं। Jashan के बाल आपको कैसे लगे मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और एक लाइक ज़रूर कर देना प्लीज़ गाइज़। आप सब वीडियोस देखते हैं बट वीडियो को लाइक बिल्कुल भी नहीं करते हैं। प्लीज़ गाइज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें अगर आपको Jashan के बाल अच्छे लगते हैं। तो देखिए इस तरह से मैंने Jashan के जूड़ा किया है। होप गाइज़ आपको Jashan की वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को कर दे सब्सक्राइब। तो चलिए गाइज़ अब मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी, तब तक के लिए thank you, bye.